हेलो दोस्तों तो ये वीडियो है Railway Man Web Series पर, जो कि भोपाल गैस ट्रेजेडी पे बेस्ड है। Webseries की स्टार्टिंग में हम जर्नलिस्ट कुमावत की आवाज़ को सुनते हैं, जो कि बताता है भोपाल गैस ट्रेजेडी में पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की जान गई थी और इसका आरोप एंडरसन, मनवर और गोखले पे जाता है। लेकिन पैसों की ताकत से ये सब बच गए थे और एंडरसन को तो सरकारी प्लेन से अमेरिका वापस भेजा गया था, जिसे देखकर कुमावत जो है वो काफ़ी दुखी होता है। इसके बाद हम सिद्दीकी को देखते हैं, जो कि गैस लीक होने से 16 घंटे पहले एक सपना देखकर डर के उठ जाता है। सिद्दीकी भोपाल जंक्शन के स्टेशन मास्टर हैं। इसके बाद हम यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में बजते सायरन को सुनते हैं, जिसे सुनकर लोग अफरा तफरी मचाने लगते हैं, क्योंकि गैस लीक होने लगती है और एक आदमी इस गैस को फ्लेयर पाइप में ही जलाने की बात करता है। लेकिन वहाँ एक इंजीनियर जो होता है वो बताता है कि फ्लेयर पाइप तो पिछले तीन महीने से ही ख़राब है और वो टैंक को चेक करने जाता है और वहाँ पे पता चलता है कि टैंक जो है वो ठंडा है और वो रिलैक्स हो जाते हैं, क्योंकि अगर टैंक गर्म होता तो वो फट सकता था। और थोड़ी देर बाद पता चलता है कि गैस लीक नहीं हुई है, पर उसका जो प्रेशर है वो ऊपर नीचे हो गया था। इसके बाद वहाँ एक और सीनियर पर्सन आकर सायरन बंद करने को कहते हैं और कहते हैं कि ये सायरन दोबारा नहीं बजना चाहिए, चाहे फिर किसी की भी जान क्यों ना चली जाए। इसके बाद जर्नलिस्ट कुमावत को हम इमात नाम के एक बंदे से यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में बनने वाले केमिकल मिथाइल आइसोसाइनाइड के बारे में पूछते हुए देखते हैं, जो कि पहले इसी फैक्ट्री में काम करता था। और इमाद बताता है कि ये बहुत ही जहरीली गैस है, जिसे अगर पानी की एक भी बूंद मिल जाए तो ये और भी जहरीली हो जाती है और वो जहर बन जाती है, जिसे कि एक सांस लेते ही जान जो है वो ख़त्म हो जाती है। और वहीं यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में दो बंदे फैक्ट्री के इक्विपमेंट्स ख़राब होने की बात करते हैं, लेकिन उन्हें सही करवाने के ऑर्डर ही नहीं दिए गए थे। और उन्नीस सौ बयासी में पहले से ही एक रिपोर्ट में इस कंपनी पे सवाल भी उठाए गए थे और हमें फ्लैशबैक में इस फैक्ट्री में गैस लीक होने की वजह से मारे गए वर्कर अंसारी की बॉडी का पोस्टमार्टम करते हुए डॉक्टर्स को दिखाया जाता है। और वहीं सिद्दीकी जो है वो अपने जूनियर से कम्युनिकेशन वायर ठीक करने की बात करते हुए देखते हैं, लेकिन वो वहाँ पे लापरवाही दिखाता है और सिद्दीकी खुद ही वायर को चेक करने के लिए चला जाता है, क्योंकि इस वायर से ही बाकी स्टेशन से कांटेक्ट किया जाता था, लेकिन इसका काम तो अभी शुरू ही नहीं हुआ था। वहीं हम इमाद को सिद्दीकी के पास जाते हुए देखते हैं, क्योंकि रेलवे में आज उसका पहला।
फिर हम गैस लीक होने से तेरह घंटे पहले का सीन देखते हैं, जहां न्यूज़ में एक एक्सप्रेस बैंडिट नाम के चोर की न्यूज़ दिखाई जा रही होती है और ये एक्सप्रेस बैंडिट अब भोपाल रेलवे स्टेशन का पैसा लूटने का प्लान बनाता है, क्योंकि वहाँ एक करोड़ से ज़्यादा कैश पड़ा होता है। इसके बाद हम गैस लीक होने से चार घंटे पहले का सीन देखते हैं, जहां इमाद अपने रात की ड्यूटी पे जा रहा होता है और इमाद सामने बैठी नफीसा से पूछता है कि क्या कमरुद्दीन भैया हमें यूनियन कार्बाइड की वो टाइसन रिपोर्ट ला कर देंगे। और कमरुद्दीन जो उस फैक्ट्री का इंजीनियर होता है, उसकी बीवी नफीसा कहती है कि वो सबकी जान बचाने के लिए ये काम करके ही रहेंगे। इसके बाद कमरुद्दीन को हम देखते हैं जो कि फैक्ट्री में मौका मिलते ही रिपोर्ट की कॉपी करके कुमावत को बताता है कि फ़ाइल उसके पास है और वो घर आकर उससे फ़ाइल ले सकता है। इसके बाद हम फैक्ट्री में दो वर्कर्स को देखते हैं जो कि पाइप साफ़ करने के लिए पानी का प्रेशर शुरू करते हैं और प्रेशर को सेट करके वहाँ से जाने लगते हैं। वहीं इमाद अपने काम पे होता है जहाँ उसके सीनियर उसे इंजन को स्टार्ट करने को बोलते हैं और वो इंजन क्योंकि पुराना होता है तो वो ऑन नहीं हो रहा था और उसके सीनियर उसे इंजन स्टार्ट।
सिखाते हैं। वहीं फैक्ट्री में हम देखते हैं कि पानी के सारे पाइप लीक कर रहे होते हैं और इसे नॉर्मल बोलकर सब चाय पीने के लिए चले जाते हैं। और हम देखते हैं कि यही पानी अब वो एचआईसी टैंक तक पहुंच जाता है। और हम इसके बाद सिरकी को देखते हैं जो कि स्टेशन पे एक्सप्रेस बैंडिट के साथ बातें करने लगता है, जो कि पुलिस को ड्रेस पहनकर उस स्टेशन को लूटने आया होता है। अब हम फैक्ट्री में एक चैम्बर से अलार्म बजते हुए सुनते हैं और वहाँ एक इंजीनियर चैम्बर चेक करने जाता है जो कि बहुत ही गर्म होता है और ये कभी भी ब्लास्ट हो सकता है। और वो घर जाते हुए कमरुद्दीन को हम देखते हैं जो कि फैक्ट्री से गैस लीक होने लगी है ऐसा दिखता है और वो फैक्ट्री के अंदर जाकर देखता है जहाँ टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है और उसे पता चलता है कि पानी पाइप छोड़ने के लिए मेटल डिस्क ही नहीं लगाई गई होती है, जिसकी वजह से पानी जो है वो टैंक में चला गया था और वो फैक्ट्री को खाली करने को बोलता है। लेकिन उस गैस का असर अब दिखना शुरू हो जाता है और धीरे धीरे लोग मरने लगते हैं। वहीं वो गैस को दूसरे चैम्बर में शिफ्ट करने का प्लान बनाता है ताकि उस गैस का इम्पैक्ट कुछ कम हो सके, लेकिन कोई भी चैम्बर वहाँ पे खाली नहीं होता है और कमरुद्दीन वहीं पे मर जाता है, क्योंकि टैंक का टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से टैंक जो है वो फट जाता है और एपिसोड वन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो आप ऐसी ही और Webseries की अपडेट्स और बाकी एपिसोड की एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को, इस Webseries को देखने के लिए आप नेटफ्लिक्स पे जा सकते हैं।